State Sentinel में आपका स्वागत, मैं हूँ रविंद्र सिंह। कोविड के चलते जो नंबर आज सामने आया है, वो चिंता में डालने वाला है। आज जो कोविड 19 ग्रस्त लोग सामने आए हैं, वो आंकड़ा है 2193 2193 लोग कोविड 19 पॉजिटिव आज आए हैं। 25 लोग 25 लोगों ने आज अपनी जान गंवा दी कोविड के चलते पूरे जम्मू कश्मीर यूटी में। और ये आंकड़ा जम्मू में 14 का है और श्रीनगर में 11 का। और अभी जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ, दो सौ बहत्तर लोग जिनका इलाज गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज में चल रहा है, जो कोविड 19 से ग्रस्त हैं, हम यहाँ पे खड़े हैं। क्या आपको लगता है कि जो एसओपी, जो रूल्स एंड रेगुलेशन कोविड 19 के चलते एडमिनिस्ट्रेशन द्वारा बनाए गए हैं, क्या वो काम कर रहे हैं? अगर वो काम कर रहे हैं तो फिर जो नंबर हमारे सामने आ रहा है, ये ऐसा क्यों आ रहा है? ये तो हम तबाही की तरफ जा रहे हैं, ये तो हम उस नंबर की तरफ जा रहे हैं कि जिसकी हमने अपेक्षा कभी की नहीं होगी, जिसके लिए ये एसओपीज बनाई गई होंगी। तो लगता है कहीं गलतियाँ हो रही हैं, कहीं कुछ और करने की जरूरत है। आप इस नंबर को देखिए, 25 लोगों ने आज जान गंवा दी, ये ऑफिशियल नंबर है, पता नहीं इसके आगे क्या है। और ये जो ऑफिशियल जो गवर्नमेंट हमें बताती है, ये वो नंबर है। इस सब पर चर्चा करने के लिए मेरे साथ आज एडवोकेट शेख शकील साहब हैं। शकील साहब, आपका बहुत बहुत स्वागत।
शुक्रिया।
शकील साहब, कहाँ खड़े हैं हम?
आज बहुत ही मैं ये समझता हूँ कि हमारे जम्मू कश्मीर यूटी के लिए अफसोस की खबर है कि 25 लाशों का उठना जिसे कहते हैं। और रविंद्र जी, जिन लोगों ने अपने घर के अफराद खोए हैं, ये दुख, ये दर्द, ये तकलीफ़, ये वही लोग जानते हैं। और दूसरी बात ये है कि कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि चूक है, हमें ये बात माननी चाहिए। और लोग ऑक्सीजन के लिए परेशान हैं, लोग इंतज़ामात के लिए परेशान हैं। कहा यह जा रहा है सरकार की तरफ से कि ऑक्सीजन की कोई कमी नहीं है। और आज का जब हमने सुबह का अखबार खोला रविंद्र जी, मैं बार बार ये चीज़ कहता हूँ कि जम्मू का और जब कश्मीर का हम कंपैरिजन करते हैं तो जो हेल्थ केयर की जो फैसिलिटीज़ हैं वो कश्मीर में बेहतर है। आप देखिए, आज हमें अखबारों के द्वारा ये पता चला कि सात जगह पे सात हॉस्पिटल्स जो हैं वहाँ पे ऑक्सीजन के प्लांट कश्मीर में हैं।
काम कर रहे हैं, जबकि हमारा जम्मू का जो प्लांट है वो अभी कहीं पे हमें नज़र नहीं आ रहा। 1973 में रविंद्र जी मेडिकल कॉलेज एस्टेब्लिश हुआ और वही सिलेंडर का बिजनेस जो है वो यहाँ पे चल रहा है।
हम्म।
और आज हालात ये हैं, मैं आपको बता दूं रविंद्र जी, देश के, कि आपको दिल्ली से जम्मू में फ़ोन आ रहे हैं, आपको गुड़गांव से जम्मू में लोग इतने परेशान हैं कि अगर पानीपत से भी सिलेंडर उठाना है या जम्मू से भी सिलेंडर लेना है तो लोग कह रहे हैं कि चाहे कितने भी पैसे कोई मांगे हम उसको देने के लिए तैयार हैं। इस किस्म की आपातकालीन की स्थिति जो है रविंद्र जी बनी हुई है। दूसरी बात यह है कि इसमें कोई शक नहीं है, मीटिंगें बड़ी हो रही हैं, कमेटियां बड़ी बन रही हैं, लेकिन जो ग्राउंड पे डिलीवरी है रविंद्र जी वो नज़र आनी चाहिए। मैं आपको एक चीज़ कहूँगा, कल मुझे बड़ा अच्छा लगा, कल रात को मैंने देखा कि डिविजनल कमिश्नर जम्मू जो है वो खुद शायद सांबा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल सांबा में वो गए हुए थे।
हम्म। सांबा में।
और दूसरी बात मुझे सबसे जो अच्छी बात लगी कि it was a surprise visit.
हम्म।
तो आज हमारे लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा साहब भी जीएमसी जम्मू और मेडिकल, मुझे लगता है शायद कोविड वार्ड्स का भी उन्होंने दौरा किया है, ये तो अभी इतनी डिटेल्स नहीं आई हैं, लेकिन इस किस्म के दौरे जो हैं ये सरप्राइज होने चाहिए।
हम्म।
ये मैं गवर्नर साहब से भी गुजारिश करूंगा आपके, ठीक है।
एब्सोल्युटली, एब्सोल्युटली।
जब आप कह कर कहीं जाते हैं तो आपको वो जो ग्राउंड की सिचुएशन है रविंद्र जी वो नहीं मिलती।
नहीं मिलती वो।
मुझे याद है जब लास्ट टाइम गवर्नर साहब ने विजिट किया, यही सुना हमने दोस्तों से, आप जैसे सहाफ़ियों से, कि वो जो चादरें और जो तौलिए और वो जो इंतजामात नज़र आए, वो आधे घंटे के बाद गवर्नर साहब की विजिट के बाद वो जो सामान था वो बाद में नज़र नहीं आया।
वो विजिट मुझे अभी भी याद है, क्योंकि वो आप जिस इंतज़ाम की बात कर रहे हो वो अस्पताल के अंदर नहीं, सड़कों पे भी था, चूना बिछा दिया गया था कि यहाँ से गवर्नर साहब निकलेंगे। तो जाहिर सी बात है कि वो उसके लिए तैयार रहते हैं।
जी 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 मैं देखिए, मेरा मेरी और आपकी इंटेंशन बिल्कुल भी किसी का मनोबल जो है वो गिराने की नहीं है, लेकिन आज जिस स्टेज पे हम पहुंचे, मैं बड़े दुख से एक बात आपको कहना चाहता हूं।
जी जी।
लास्ट ईयर आपको याद होगा जब doctor Digra principal medical college बने, उस टाइम जम्मू में जो कोविड था वो चरम सीमा पे था।
हम्म।
हमारे जितने भी मीडिया साथी थे वो भी बड़ी खुश असलूबी से उस टाइम कवरेज कर रहे थे, लेकिन जो ही डॉक्टर डीगरा प्रिंसिपल की कुर्सी से हटे या सरकार ने उनको हटाया, तो जम्मू में कोविड भी ख़त्म हो गया और जम्मू से कोविड भी हट गया। मैं आपको साफ बात कहूँगा। और आप देख लीजिए कि अखबारों में कोई खबर नहीं आती थी, टेस्टिंग जो थी वो इसको बिल्कुल रिड्यूस कर दिया गया और कोविड डिक्लेयर किया गया कि जनाब हमने कोविड के खिलाफ जो है वो जो जंग थी वो हमने जीत ली है।
तो
ये क्या था? ये सच था या झूठ था?
ये बिल्कुल झूठ था।
तो आपको क्यों लगता है कि उनके जाने के बाद इस तरह की चीज़ें सामने आई? इसके पीछे क्या कारण क्या थे?
देखिए, कारण जो इन फाइटिंग थी मेडिकल कॉलेज के अंदर, मैं आपको ये बात हम्म। कहूँगा, इट वाज ए फाइट, क्योंकि doctor Digra is on record to say, उन्होंने लिखित रूप से कहा कि जो मेरे कोलीग्स हैं, सीनियर कोलीग्स हैं, they are not extending any cooperation to me. वहाँ की जो इन फाइटिंग थी और जो उनकी दूसरी लॉबी थी मेडिकल कॉलेज में, वो ये चीज़ कह रही थी कि जो डॉक्टर डीगरा हैं, he is supporting and he is giving all prime assignments to a particular section of the society of the doctors. तो वो जो उनकी आपस में मेडिकल कॉलेज में जो इन फाइटिंग शुरू हो गई, उस वजह से डॉक्टर डिगरा ने कहा कि मुझे कोई कोऑपरेट नहीं कर रहा। एक तरफ से हम कोविड से जूझ रहे हैं और दूसरी तरफ से डॉक्टर्स की आपस की जो सीनियर डॉक्टर्स की जो लड़ाई थी वो सामने आने लगी। तो सरकार के पास और कोई चारा नहीं था और ऊपर से मीडिया में भी ये बातें काफ़ी आने लगी और अल्टीमेटली डॉक्टर डीगरा जो है उनको एक तरफ किया गया और मेडिकल कॉलेज की दौड़ जो है वो डॉक्टर शशि सूदन जी के पास आई है। और आपने देखा कि जो ही डॉक्टर शशि सूदन ने she took over the reins of the medical college, तो ऐसा लगा कि जैसे वो दूध का उबाला होता है ना, उसके बाद बिल्कुल जैसे सेटल हो जाता है दूध नीचे, वैसे ही हो गया और कोविड खत्म हो गया जम्मू से। तो आज आप वही चीज़ देख रहे हैं कि जहां से हमने छोड़ा था हमने वहीं से शुरू किया है लास्ट ईयर वाला। यही वो जम्मू था यहाँ पे 18 18 20 20 डेथ्स जो हैं वो हमने जम्मू में देखी हैं रविंदर जी लास्ट ईयर। और सबसे अफसोसनाक बात यह है, हमने सीखा कुछ नहीं रविंदर जी, मैं हमने सीखा कुछ नहीं।
सीखा कुछ नहीं।
सबसे बड़ी ये बात है कि आज भी जो हमारे यंग डॉक्टर्स हैं, जो हमारे पोस्ट ग्रेजुएट्स हैं, they are doing a wonderful job. जो हमारे पैरामेडिक्स हैं, they are doing a wonderful job. मैं पिछले एक साल से रिक्वेस्ट कर रहा हूँ गवर्नमेंट को, जीएमसी एडमिनिस्ट्रेशन को, कि अगर इतने बड़े बड़े प्रेस नोट अखबारों में आ रहे हैं इस वक्त, क्या जम्मू के अवाम को ये जानने का हक नहीं है कि who are the senior doctors who are on duty, which professor, which HOD, which associate professor is available. यहाँ लोगों की मौत वाक़ हो जाती है, लेकिन जो सीनियर डॉक्टर है रविंद्र जी वो अवेलेबल नहीं होता। और ये वही मेडिकल कॉलेज है जिसमें लास्ट ईयर ऑक्सीजन जो है वो दिन में दो दो घंटे के लिए तीन तीन दफा डिप हो रही थी।
एब्सोल्युटली, हमने कवर किया था वो हमने।
बिल्कुल, मैं आपको साफ बात कहूंगा, मैं आप क्यों मैं इसलिए ये बात आपसे कर रहा हूं क्योंकि मेरे नजदीकी रिश्तेदार, we lost our close blood relatives Ravinder ji, मैं आपको साफ बात कह रहा हूं, मेरे घर के लोग डॉक्टर्स, हम लोगों ने रिक्वेस्ट, आप समझ सकते हैं कि समाज में जानते हैं हम लोगों को, डॉक्टर्स को भी जानते हैं, लेकिन बार बार इस्तदा करने पर भी हमें सीनियर डॉक्टर्स अवेलेबल नहीं हो पाए। और आज हम ये बात कर रहे हैं, कल भी मैंने आपकी स्टोरी देखी, मैंने रिपब्लिक भारत से भी ये स्टोरी देखी कि ये बात की जा रही है कि अटेंडेंट्स को अंदर छोड़ा गया है।
एब्सोल्युटली, ये बड़ा सवाल है, ये क्या चल क्या रहा है वहां पे ये?
ठीक है, ठीक है, ये रविंद्र जी, ये तो लास्ट ईयर भी था। मेरे जो अंकल हैं he was admitted as a corona patient मेरे, उनकी जो दोनों बेटियाँ हैं वो doctors they were inside in the ward उनके दामाद, मेरे कज़न सभी लोग अंदर थे, सिर्फ़ वही नहीं थे, जितने भी पेशेंट्स थे, उनके जो नज़दीकी विद पीपी किट्स और कई लोग पीपी किट्स के बिना भी थे।
विद पीपी किट्स
मैं आपको साफ़ बात कहूँगा। तो इस किस्म का जो सिलसिला है, मैं आपको साफ़ बात बताऊँगा, ये चल रहा है it is totally a non अच्छा और दूसरी बात मैं आपको, रविंद्र जी, आपको एक चीज़ कहना चाहता हूँ। किसी शख्स को शौक नहीं है कि वो अपनी जान को रिस्क में डालकर वो कोविड वार्ड के अंदर जाएगा।
हम्म।
हम वो ट्रस्ट पैदा नहीं कर सके रविंद्र जी।
वो खो चुके हमें लगता है कि हमारा जो पेशेंट अंदर सेफ़ नहीं है।
अंदर सेफ़ नहीं है, सेफ़ हैंड्स में नहीं है।
सेफ़ हैंड्स में नहीं है, इसलिए हमें जाना है अंदर।
देखिए हमें अंदर, देखिए मैं आपको एक बात साफ़ कहूँगा, आप देखिए जब हम एम्स में जाते हैं, हम मेदांता में जाते हैं, ठीक है, या हम पीजीआई चंडीगढ़ में जाते हैं, हम वहाँ प्रोटोकॉल क्यों फॉलो करते हैं?
एक ट्रस्ट है।
एक ट्रस्ट है, मुझे मालूम है मेरा पेशेंट अंदर गया हुआ है, वो सेफ़ हैंड्स में है, वहाँ पे जो डॉक्टर साहब हैं, अगर उन्होंने आठ बजे आना है, ड्यूटी चेंज होनी है तो आठ बजे डॉक्टर साहब ने आना है।
वो सेफ़ हैंड्स में है।
अगर नर्स ने वहाँ पे नौ बजे आना है तो जो नर्स जा रही है वो आने वाली नर्स को समझा देगी कि हाँ जी इनको कौन कौन से इंजेक्शन हैं, ये टाइम टेबल है, इस वक्त इनको ये डाइट देनी है, ये चीज़ होनी है।
ये टाइम टेबल है, ऐसे ऐसे।
हम वो सिस्टम यहाँ पे डेवलप नहीं कर सके। मैं आपको एक बात साफ कहना चाहता हूँ, और अफसोस से मैं ये चीज़ कहूँगा कि मैं बार बार एक चीज़ कहता हूँ कि जो मेडिकल कॉलेज का नाम बनना चाहिए था, जिस तरह लोग स्कीम्स का नाम लेते हैं, जिस तरह पीजीआई चंडीगढ़ का नाम लेते हैं, ठीक है, आप देखिए बार बार यहाँ से लोग गुहार लगाते हैं कि जम्मू मेडिकल कॉलेज की जो टीचिंग फैकल्टी है वो ऑफिस टाइमिंग में भी प्राइवेट प्रैक्टिस करती है। जब हमारा किरदार यहाँ तक पहुँच चुका है कि हमने मेडिकल कॉलेज हवाले कर दिया है यंग डॉक्टर्स के, पोस्ट ग्रेजुएट्स के जब हमने हवाले कर दिए है, और वो यंग डॉक्टर्स जो होते हैं उनमें इतनी ताकत नहीं होती, हिम्मत नहीं होती कि वो इन केस ऑफ इमरजेंसी अपने सीनियर को कहें कि सर आप आइए, क्योंकि उनके जो मार्क्स होते हैं अपग्रेडेशन के लिए वो उन सीनियर प्रोफेसर्स के पास होते हैं।
एब्सोल्युटली
और जो पेशेंट होता है और जो उसका अटेंडेंट होता है उस टाइम उसकी क्या हालत होती है रविंद्र जी, ये मैं आपको बता नहीं सकता।
एब्सोल्युटली शकील साहब, आपने बड़ा अच्छा पॉइंट बताया। हमने भी अपने माध्यम से आपको बताया था, क्योंकि मुझे अभी भी याद है अपनी वो कहानी, नहीं कहानी नहीं कहूँगा, वो सच्ची घटना। यहाँ मैंने अपनी आँखों के सामने तीन लोगों को अपनी जान गंवा दी थी उन्होंने तवी में। शायद एक को बचा लिया गया था, दो की डेथ हो गई थी। कश्मीरी माइग्रेंट फैमिली थी। आपने उनको जून जुलाई के महीने में I think 44 44 45 degree temperature था, पीपीई किट पहनाया, क्योंकि उनका एक कोविड पॉजिटिव पेशेंट की डेथ हो गई थी, उसको क्रिमेशन के लिए ले जाना था, उनकी भी डेथ हो गई।
PP kit, yes,
सफोकेशन से वो उनका डिहाइड्रेशन था, क्या था, लेकिन वो लोग मृत्यु हो गई।
आपने इतना ज़बरदस्त एसओपी फॉलो किया कि आदमी की जान चली गई। आज समझ नहीं आ रहा है गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज के अंदर सिर्फ एक मास्क लगाकर आप Covid-19 पॉजिटिव पेशेंट के पास उसका अटेंडेंस भेज रहे हो, बिठा रहे हो, वो उसको ट्रीट भी कर रहा है, फीड भी कर रहा है। ये समझना मुश्किल है। अगर कोई ऑर्डर ऐसा आया है आपके पास जनाब, आप पब्लिक डोमेन में डाल दीजिए, या फिर जो कोविड की दूसरी लहर आई है शायद इतनी स्ट्रांग नहीं है, या फिर ये एक दूसरे की तरफ नहीं जाती, लोग इन्फेक्ट नहीं हो रहे, ये समझना हमारे लिए मुश्किल हो गया है कि ये एक्सपेरिमेंट किस तरह चल रहे हैं और किन लोगों ने परमिशन दी है। अगर आपके पास इस तरह का कोई गाइडलाइन है तो हमें बता दीजिए, हम इस पर रिपोर्ट करना बंद कर देंगे, क्योंकि जो आप कहते हो वो सर्वोत्तम होता है, वो सही होता है जो आपने कह दिया। शकील साहब, आपसे ये भी जानना चाहूँगा, ये जो S O Ps, rules and regulation जो इम्प्लीमेंटेड हैं, अभी चल रहे हैं जम्मू में, डिस्ट्रिक्ट जम्मू की बात करूंगा कि 50% के साथ शॉप्स ओपन होंगी, पूरा व्यापारी जगत परेशान है, लेकिन मैं आपसे समझना चाहूँगा क्या ये काम करेगा? क्योंकि ये काम नहीं कर रहा, क्योंकि जो आज का डाटा हमारे पास है वो काम नहीं कर रहा। 3 दिन एक शॉप खुलेगी, 3 यानी कि 6 दिन मार्केट बिजी रहेगी, लोग निकलेंगे, बाहर जाएंगे, फिर आप सैटरडे सैटरडे संडे को आप पूरा लॉकडाउन कर रहे हो, वो कर रहे हो। आपको लगता है कि ये चेन टूट जाएगी? यहाँ तक मैं समझ पाता हूँ मिनिमम 14 दिन, मैक्सिमम 21 दिन का ब्रेक चाहिए। तो क्या लगता है कि हम इंतज़ार कर रहे हैं कि जम्मू कश्मीर जो है दिल्ली की स्टेज तक पहुँच जाए, उसके बाद जिस तरह से लास्ट टाइम हमने 3 महीने पूरी तरह से लॉकडाउन कर दिया, तो लगता है कहीं कमियां रह रही हैं, जो कर रहे हैं वो सही है?
सर, ये कोई समझ ही नहीं आ रही है, एडमिनिस्ट्रेशन भी परेशान है। मैं आपको एक चीज़ कहूँगा, चाहे डीसी साहब हैं, चाहे हमारे डिवकॉम हैं, चाहे हमारे सेक्रेटरी साहब हैं जो सेक्रेटरीट में बैठे हुए हैं, ये सभी लोग हदायत का इंतज़ार करते हैं जो टॉप से आती हैं। और वैसे भी जो जम्मू है या जम्मू कश्मीर है, ये एक केंद्रीय शासित राज्य जम्मू कश्मीर है। यहाँ पे एलजी साहब को भी जो डायरेक्शन लेनी पड़ती है, जो हदायत लेनी पड़ती है, वो दिल्ली से लेनी पड़ती है। ये एक पावर सेंटर तो जम्मू में या जम्मू कश्मीर में है ही नहीं है। आप देख लीजिए इस वक्त नो डाउट जो बाबू लोग हैं वो इसको चला रहे हैं, लेकिन एक एक मिनट के बाद आप देखिए जो हमारा social media, it is flooded with lot of information. एक एक मिनट के बाद डेवलपमेंट हो रही है। और आपको याद होगा रविंद्र जी, ये जो अभी कोरोना कर्फ्यू लगा है, आप देखिए कितने बजे अनाउंसमेंट हुई है। सबसे पहले हमारे एलजी साहब का जो ट्वीट है वो वायरल हुआ और फिर उसके बाद यकदम जिसे कहते हैं। कहने की ये बात है, एक तो सबसे पहले हमने कोरोना ख़त्म कर दिया डॉक्टर डीगरा के एग्जिट के बाद। बिल्कुल जम्मू में जिसे कहते हैं हमने क्रेडिट किया, हमने फूल पत्तियां भी अपने कोरोना वॉरियर्स के ऊपर फेंकी, हमने उनको फेलिसिटेट भी किया। अच्छी बात है, दे डिज़र्व आल्सो। लेकिन मेंटली मैं आपको एक चीज़ कहूँगा, कहीं ना कहीं there is a element of corruption also here. मैं आपको एक चीज़ कहूँगा। और दूसरी बात, जब तक हम लोग सिंसेरिटी के साथ, रविंदर जी, सिंसेरिटी के साथ हम अपनी पब्लिक के बारे में नहीं सोचेंगे, और जहाँ तक मैं आपको लोगों की बात करूँगा, आप देखिए लोगों ने कौन सा एसओपी और कौन सी डायरेक्शन जो अभी तक नहीं फॉलो की। पाँच लोग दूल्हे को लेकर सड़क पे चल रहे हैं।
हम्म।
आपने जम्मू की बारातें देखी, आपने देखा कि दो दो सौ लोग सड़कों के ऊपर होते हैं, पटाखे चलते हैं, कितनी ट्रैफिक की डिस्ट्रप्शन होती है।
हम्म एब्सोल्युटली
आज आपने खुद कवर किया, मेरे मीडिया के जो भाई हैं वो कवर कर रहे हैं। दूसरी बात यह है, हमारा ट्रेडर बहुत परेशान है। मैं आपको एक चीज़ कहूँगा, आप देखिए ट्रेडर के साथ बहुत सारे लोग जुड़े हुए हैं। फिर उसके बाद आप देख लीजिए हमारा जो एजुकेशनल सेक्टर है, पिछले दो सालों से हमने अपने बच्चों की जो एजुकेशन का जो हाल किया है वो क्या हुआ है। फिर उसके बाद आप ये देखिए, कन्फ्यूजन देखिए, सरकार ने कहा कि सिर्फ ट्यूशन फीस देनी है, जबकि एनुअल चार्जेस नहीं देने हैं, और उससे पहले जो स्कूल वाले हैं वो अपने एनुअल चार्जेस भी पेरेंट्स से ले चुके थे, और फिर उसके बाद नोटिस आया।
हम्म। हम्म। ले चुके एब्सोल्युटली
अब आप मुझे बताइए कौन सी स्कूल की जो मैनेजमेंट है वो एनुअल चार्जेस और दूसरे चार्जेस जो है पेरेंट्स को वापस करेगी?
नहीं, किसी के नहीं हुए। किसी के नहीं, नहीं होंगे।
किसी होंगे भी नहीं। ये हमारा करेक्टर है, ये मैं आपको साफ बात कहता हूँ, ये हमारा करेक्टर है, इतना करेक्टर हमारा, हमें अप, अपना करेक्टर मालूम है। और फिर उसके बाद अब आप देखिए हम लोग इंतज़ार कर रहे हैं किसी बड़ी घटना का, ठीक है। अब होगा क्या रविंद्र जी, खुदा ना खास्ता आप देखेंगे कि कुछ केसेस बढ़ेंगे और फिर उसके बाद अचानक आप सुनेंगे कि यहाँ पे कंप्लीट जो है वो लॉकडाउन हो, हो चुका है।
कंप्लीट लॉकडाउन कर लेकिन हम शिक्षा में समझना चाहूँगा कि हम उस वक्त का इंतज़ार क्यों कर रहे हैं। देखो जो आपने गाइडलाइन दी है इससे सब लोग परेशान भी हैं, लेकिन इसको फॉलो भी कर रहे हैं, फॉलो भी कर रहे हैं, लेकिन उसके बाद ये काम नहीं कर रहा है।
जी।
जो आज हमारे पास डाटा है, जो आज का 25 लोग जम्मू कश्मीर यूटी में जिनकी डेथ हो गई है, 2193 का आंकड़ा आज ग्रस्त हुआ है, तो ये काम, इसका मतलब ये काम नहीं कर रहा। तो आपको लगता है कि कुछ ऐसा सोचना पड़ेगा। और सबसे बड़ी बात है कि ये कोई हल नहीं है कि लॉकडाउन कर दें कंप्लीट, हम वो भी नहीं चाहते, लेकिन हमारे पास ऑप्शन बड़े लिमिटेड है, ऑप्शन है ही नहीं।
देखिए आज आप रविंद्र जी हम बात कर रहे हैं, अफसोस जाहिर कर रहे हैं कि 25 लोगों की डेथ हो गई है, लेकिन जब आप हमारी जीएमसी की इंतज़ामिया से बात करेंगे वो कहेंगे ऐसी कोई बात नहीं है, ये तो क्रिटिकल पेशेंट्स थे, इनको तो मरना था।
इनको तो मरना था।
देखिए उनके लिए तो वो डेड बॉडीज़ हैं। मैं आपको साफ बात कहूँगा, आप देखिए जवाजियत क्या है, हमदर्दी नहीं है इनको उन लोगों के साथ। The people who lost their dear ones, ये कहेंगे वो क्रिटिकल लोग थे, ठीक है। सर मैं आपको फिर यही कह रहा हूँ रविंद्र जी, चोट दर्द उसको होती है जिसके घर का नफर जाता है, जिसके घर का शख्स जाता
शेख साहब, ये ये तकलीफ़ मैं आप में देख रहा हूँ, आपने भी खोए हैं अपने इसी कोविड के चलते, ये तकलीफ़ मैं आप में देख रहा हूँ।
है। जी जी जी।
लेकिन बड़े मुश्किल दौर से जम्मू कश्मीर यूटी शेख साहब आपसे ये जानना चाहूँगा कि आपको क्या लगता है कि गवर्नमेंट तो अपना कर रही है, जो उनके उनके अब जो कुछ समझ आ रहा है वैसा वैसा वो कर रहे हैं, आपको क्या लगता है कि क्या हल क्या होना चाहिए?
देखिए, इसका हल एक ही है, मैं आपको एक साफ कहूँगा, गवर्नमेंट के पास प्रॉपर फीडबैक लेने के तमाम ज़राए हैं, ठीक है। गवर्नमेंट के पास पूरी इंफॉर्मेशन आ रही है इस टाइम, ठीक है। और दूसरी बात यह है, इस टाइम सरकार, हमारी ट्रेड एसोसिएशंस, हमारी civil society, it should be on one page, Ravinder ji, ठीक है।
हम्म।
लेकिन आप देख रहे हैं कि एक दिन चैम्बर का एक बयान आता है, दूसरे दिन दूसरा बयान आता है, वेयर हाउस वालों का एक बयान आता है और वहाँ पे जो पैरेलल ट्रेडर्स हैं उनका दूसरा बयान आता है। आप देख लीजिए, सरकार के जो नोटिफिकेशंस हैं, स्कूल्स के लिए एक दिन एक नोटिफिकेशन आता है, कॉलेज के लिए एक नोटिफिकेशन है, टेन प्लस टू के लिए एक नोटिफिकेशन आता है। इतनी एम्बिग्यूटी है, इतनी कंफ्यूजन है, इस कंफ्यूजन को कौन दूर करेगा रविंद्र जी? पहले आप मुझे एक चीज़ बताइए।
आपको लगता है कि जो एडमिनिस्ट्रेशन में लोग बैठे हैं शायद उनको इस इन तरह की चीज़ों से निपटने के लिए अभी पूरी तरह से वो एक्सपीरियंस नहीं है? वो
नहीं, अभी तजर्बा भी नहीं है। और सबसे अहम बात जो मैं आपको कह रहा हूँ कि सरकार क्यों डर रही है कोई एक्सट्रीम और हार्श एक्शन लेने से, जबकि सिविल समाज बिल्कुल तैयार है उस चीज़ के लिए।
एब्सोल्यूट हम्म।
आप मुझे बताइए, क्या लास्ट ईयर हमने कंटिन्यूसली तीन महीने क्या लॉकडाउन नहीं देखा? क्या किसने शोर मचाया? किसी ने शोर नहीं मचाया। आप देखिए, हमें प्रधानमंत्री जी ने कहा मोमबत्तियां जलाएं, आप देखिए लोगों ने मोमबत्तियां जलाई।
हम्म।
प्रधानमंत्री जी ने कहा कि आप छतों पे चढ़िए, आसमान की तरफ देखिए, थालियां बजाइए, क्या लोगों ने नहीं बजाई? इससे बेहतरीन सिविल समाज आपको कहां से मिलेगा? और आप ये देख लीजिए, कल जम्मू में कर्फ्यू था और सबसे खुशाइन बात क्या थी रविंद्र जी, आप देखिए जो शादियों के लिए जो लोग थे वो एग्जेम्प्टेड थे, वो मूव कर रहे थे, लेकिन मैंने बहुत कम प्रेजेंस देखी पुलिस की कल जम्मू में। लोगों ने खुद ही समझ गए लोग, लोगों ने खुद ही कल कर्फ्यू को ऑब्जर्व किया, ऐसी बात नहीं है।
समझ गए लोग, लोग
और सबसे बड़ी बात आप देखिए, मुझे इन दिनों में रविंद्र जी, मैंने एक दो क्रिमेशंस भी अटेंड की। आप यकीन कीजिए, हमारे जम्मू के prominent lawyer, two times bar president Thakur Rashpal Singh Jamwal का इंतकाल हुआ। आप यकीन करेंगे, सोलह या सतारह लोग थे उस क्रिमेशन में छन्नी में, मैं पाँच छः दिन पहले की बात। इससे ज़्यादा और क्या सिविल समाज आपको कोऑपरेशन एक्सटेंड करेगा?
एब्सोल्युटली।
और आप इस टाइम जम्मू में किसी भी शादी में चले जाइए, आप किसी भी शादी में चले जाइए आप रविंद्र जी, आपको शादी में अगर आपने पचास की लिमिट या ओपन में हंड्रेड की लिमिट रखी है, आपको उससे भी फिफ्टी परसेंट कम लोग नजर आएंगे। जब समाज आपको इस कदर कोऑपरेट करने के लिए तैयार है, तो सरकार को Government must take a conscious call ठीक है? और कौन रोक रहा है इनको? कोई नहीं रोक रहा है, जिसे कहते हैं। लेकिन अव्वलीन जो ड्यूटी है, अव्वलीन ड्यूटी ये है, सरकार की ड्यूटी बनती है to protect our lives and property ये मैं आपको चीज़ कहूँगा।
एब्सोल्युटली एब्सोल्युटली हमें उस चीज़ का इंतज़ार नहीं करना है, क्योंकि जो आज हमने ये इंटरव्यू किया है वो आज का डेटा था, जो आज का नंबर सामने आया है वो परेशान कर देने वाला था। एक बार फिर बता दूं, जम्मू कश्मीर यूटी में आज 25 लोगों ने अपनी जान खो जान गंवा दी है कोविड के चलते, और दो हज़ार एक सौ तिरानवे का नंबर है जो आज ग्रस्त हुआ है। दो सौ बहत्तर लोग आज भी गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज में एडमिट हैं, उपचाराधीन है कोविड नाइन्टीन के चलते। तो मुझे लगता है जो एस ओ पीज़, जो रूल्स एंड रेगुलेशन इम्प्लीमेंट किए गए हैं वो नाकाफ़ी हैं, वो काम नहीं कर रहे हैं। हम किस ओर जा रहे हैं? क्योंकि शुरुआती दौर में मैंने कह दिया था कि हम लॉकडाउन की तरफ जा रहे हैं। क्या आपको लगता है कि जब तक दिल्ली की स्टेज जम्मू कश्मीर में आ जाएगी उसके बाद कुछ कड़े स्टेप लिए जाएंगे? क्योंकि सबसे बड़ी बात यह है कि आपको जब भी लॉकडाउन करना है, आपको गवर्नमेंट को, जब मैं आप कहता हूं तो मेरा इशारा जो है इंतज़ामिया की तरफ है, आप इतना सक्षम होने चाहिए, वो चौदह दिन, वो इक्कीस दिन, जो भी आप लॉकडाउन करोगे, जितना भी दिन रहेगा, आप सक्षम होने चाहिए अपने लोगों को फीड कर सकें। क्योंकि लंबे समय से, क्योंकि ये आपदाएं जो हैं ये हर हफ्ते, हर महीने, हर साल नहीं आती हैं, लंबे समय से वो आपको टैक्स पे हैं और वो यकीन करते हैं आप पे कि जब इस तरह की मुश्किल आएगी तो ये प्रशासन उनके साथ खड़ा हो जाएगा, सरकार उनके साथ खड़ी हो जाएगी। यह वक्त आ गया है जनाब, अगर आपको कोई एक्सट्रीम स्टेप लेने हैं, मुझे लगता है कि वक्त आ गया है। और दूसरी बात एक और यहाँ डिस्कस करनी बहुत ज़रूरी है। डिप्टी कमिश्नर के ऑफिस से एक ऑर्डर आया था कि सभी स्कूल्स अपने स्टाफ के लिए 50 परसेंट प्रेजेंस रखेंगे और एक रोस्टर बनाया जाएगा। वो काम नहीं कर रहा है। आप ही के लोग आपको नहीं मान रहे हैं। मैं स्कूलों के नाम भी जानता हूं। एक हाई सेकेंडरी स्कूल है बिश्नाह से आगे जाकर, अब मैं पर्टिकुलर उसका नाम लूंगा तो वो प्रिंसिपल साहब कल से ही वो कर देंगे, करना भी चाहिए। उन्होंने कोई रोस्टर नहीं बनाया, आज उनका हंड्रेड परसेंट।